ओम सहनाववदू सहनाववदू सहवीर्यंगरवावः तेजस्विनावदी तमस्टुमाविद्वेशावः ओम शान्ति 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 ओम आप्यायंदुममांगानी वाग प्राणस्चक्ष शोत्रम थोबलमिंद्रियानिच सर्वानी सर्वं ब्रम्हु बनिशदं माहं ब्रम्ह निराकुर्यां मामां ब्रम्ह निराकरोत निराकरणमस्त्व निराकरणम्मे अस्तुम् तदात्मनि निरतेय उपनिशत्स धर्मास ते मैं संथू ते मैं संथू ओम शान दिश्शान दिश्शान दिही अरी ओम शरी गुरुब्यो नमहा अरी ओम सदाशिव समारंभाम शंकर आचार्य मध्यमाम अस्मत आचार्य बल्यंताम वंदे गुरु परंपराम ओम ये इरिमे गुरु भिफ्पूर्वं पदवाक्य प्रमानतह व्याख्यातास सल्व वेदांताह तानित्यम प्रणतो स्म्यः जो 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 आचार्य आचार्य प्रमानतों आचार्य मंतर है याद राक वाजिव वा जासे विद्याँ प्रक्रण नू लाकंडिका जे चे याद राखवा जेवी चे अन्न मयम ही सोम्य मनहा गणी बदी जिग्याय उद्धरण धाय चे अन्न मयम ही सोम्य मनहा आपो मयह प्राणह तेजो मैई वाक इती तो आ प्रमाणे श्वेत केतूने उद्धा लके आ मंत्र जेचे अन्न मयम ही सोम्य मनहा आपो मयह प्राणह तेजो मैई वाक त्रण थी चार वखत आवी दिरते आवेलो छे एतले एक वार उद्धा लके श्वेत केतूने समझाव्यू के आ अन्न और मन प्राण न वानी आ त्रण जेचे ए भूतिक चे भूतनो विकार चे त्रण सुक्यावैत्रिवृत कुरूत चे अन्ने माटे वाचारंबन चे मिथ्या चे एनू स्वतंद्र अस्तित्व न थी तो श्वेत केतूने आपो मया प्राण ए समझावी समझाई गयू तेजो मयी वाक वानी ए तेजनु कार्य चे तेजनो विकार चे ए उपन समझाई गयू परन्तु मन केवी रिते अन्न नो विकार चे अन्न थी बने चे एनू एने समाधान न थायू श्वेत केतूने वो नि इतले एक तो पहला युक्ती उद्धा लगे कोने श्वेत गेतुने समझावी के दहीने ज्यारे मतवा माँ आवे दहीनु अपड़े रवाई थी मन्थन करवा माँ आवे त्यारे सर्पी बटर इतले माखन जेम उपर आवे छे इतले के दहीनों आवो सुक्ष्म भाग जे ए उपर आवे छे इवीज रिते जे आपड़े अन्न खाईये छी ए खादेला अन्न नो खादेला एतले समझवानू वैश्वानर जठरागनी द्वारा परमात्मा द्वारा ज्यारे अन्न पकवा माँ आवे छे त्यारे एले बद्दूज परमात्माना हाथ माँ छे परमात्मा ज्यां सुधी आ वैश्वानर रूपे आ अन्न ने पकवे नहीं त्यां सुधी आपणू मान वगेरे जे छे एनू घड़तर थाई नहीं आपणू मन केम आवू छे ता आपने खोरा काओ खईये जीए ये तो बदू गउन केवाई परन्दू आपणू मन माज ये विचारो जन्मे जे बद्दू परमात्माना हाथ माज छे परमात्माज अन्न माथी रस वगेरे ने आवी रिते छुटा पाड़े जे जठरागनी द्वारा पच्चायलू जे अन्न छे ए आवी रिते एनो सुक्ष्म भाग रदय तरफ उपर आवे जे जे माखन सुक्ष्म होवाधी दैने मत्वामा आवे तरफ उपर आवे इवी रिते अन्न नो सुक्ष्म भाग पण उपर आवे जे तो आ युक्ती के द्रिष्टांत द्वारा समझाव्यू श्वेत के तुने हजी आम द्रड निश्चाय थयो नहीं के अन्न मयम ही सोम्य मना हा तो इटला माटे उद्धा लगके प्रयोग द्वारा फरीथी समझाव्यू के तुँ पांदर दिवस कशू खईश नहीं तुँ जुईये इच्छे एटलू पाणी चोक्कस पी शके छे ले पांदर दिवस ज्यारे श्वेत के तुँ एक कई खादू नहीं अन्ननु ग्रहन करिऊ नहीं तो पांदर दिवस मननी एक एक कडा मनना देवता चंद्रमा छे जम चंद्रमा मा पण सोल कडा छे एवी रिते मननी पण सोल कडाओ छे मननी कडाओ एटले मननु जानवानु सामर्थ्य शोड शकलह पुरुषह यू जे एक सातमा खंडनो पेलो मन्त्र छे तेमा शोड शकलह पुरुषह एटले मन समझवानु जे सोल कडाओ पुरुष एनने मन केवाई जे एलले पुरुष सोल कडाओ वाडो छे एलले के मन आवी रिते सोल कडाओ वाडू छे जम चंद्रमामा पंदर कड़ा वदे छे अने घटे छे जारे सोडमी कड़ा द्रुवा होई छे जारे सेमा विवतु आ वस्तु अजात शत्रु अजात शत्रु ब्रह्मन मा चर्चा विती चंद्रमानी सोडमी कड़ा जे अमासना दिवसे होई जे ए द्रुवा ए चंद्रमा पोते छे अने चंद्रमानी बाकी नी पंदर कड़ा ओ जे छे ए आवनारी जनारी एलेके वदनारी घटनारी होई छे एविज रिते मनमा पण मननी पोता नी जे सोलमी कड़ा छे ए पोते छे लेके जे पंच महा भूत ना समस्टी सत्व अउश माथी मन बने जे ए सोलमी कड़ा वालू मन पोते छे अने मनमा पंदर एन ये कड़ा वो छे ए अन्नना परिणाम रूपे छे अन्ननो उपचय अन्न अपचय थाए तो मननू पन आवी रिते सामर थे छे जानवानू ए वधे के गटे घणिवार सतसंग मां के गमेते कोईक जग्याए आम झोकावे उंगवे त्यारेसु जाए के वाई के मननी एक कड़ा जे छे ने ए उची छे मन एनी सोले सोल कड़ाओ हाजर नथी सत्संग मा गणिवार उंगावे उपर थी जाए समझाए नहीं आ सु केवासू मागेजे आ स्थोल कड़ाओने त्रिवरूत करणा बदा शब्दो आम बदू सु चाली सु रही हुजे गणिवार आपन ने यह थाए विदान बणिए त्यारे था यहुँ कहीं नथी कहतो पड़ाम कहीं पड़ कोई भी जग्याए काई कसू समझाए नहीं आ क्यवासू मागेजे तो मन नी ए सोले सोल कड़ाओ त्यारे हाजर नथी आपने पसी कहीं है का बई चाबी ने आओ कहीं का मन एक्टिव होई मन सोले सोल कड़ाओ वाड़ू हाजर होई तो आपने पहुंचाडवा मागी जे बदू समझाए आपने इतले सोल मुई कड़ाओ वाड़ू जे मन पोते छे ए पंच महाबुदना समस्टी सत्वा उशनू परिणाम छे परंतु जे पंदर कड़ाओ जे छे न ए अन्नना परिणामे मनमा उपचाए अपचाए वाड़ी छे एतले अन्ननू ज आवीरिते विकार के अन्न रस जे छे ए नो सुक्ष्म भाग आ मनने घडतर करे छे मननू निर्मान करे छे एक आवस्तू एले उद्धालकेत त्रण वखत अन्न मयमी सोमे मनहा आपो मयह प्राणहा तेजो मयी वाक आ मंत्र जे छे आवीरिते आव्यो छे एक वखत एम जे समझावियो बीजी वखत दैने मत्वा वाडू जे उदारन छे एना द्वारा समझावियो युपती हती है अने पछी हजी श्वेत के तू समझो नहीं इले प्रयोग द्वारा समझावियो के तू पंदर दिवस खाईश नहीं तो ए मननी पंदर कड़ाओ जोवानू सामर्थ्य साम्बढ़वानू सामर्थ्य बोल्वानू सामर्थ्य हाँ बद्धू इंद्रियो मां ग्रानेंद्रियो पांच एम करीने आखी पंदर कड़ाओ जे थाई जे ए मननीज छे ता प्रमाणे अन्न थी मन पुष्ट थाई जे उप्रयोग द्वारा पन समझावियू एले पंदर दिवस थाया ने पछी उद्धालके श्वेत के तुने बोला आवे चलो रुगवेद ब सामवेद बोलो तो लो कैछे के नवई माम प्रति भांती भोहो ए पगवान उद्धालक मने काई याद आउतू नथी उँँ सामवेद ना आते बदू बढ़े उचू मने कहीं याद आउतू नथी तम क्लास मा कहीं पूछे ना याद आवे न तो आवा शब्दो बहु सरस याद राखवा जिवा जे नवई माम प्रति भांती भोहो गणिवार आविरित ना पड़े न तो आउ बोलवानू नवई माम प्रति भांती भोहो एले स्वामी जी समझी जाया जी कहीं समझायू नथी इले मने कहीं याद आउतू नथी मने कहीं समझन पड़ती नथी एव प आश एदले केए येणे हवे खावानु शरू करिू तो जीऊ खावानू शरू करिू बोजण थी तुरुपत थाया तुरुपत थाई ने उद्ध श्वेत केतू चै उद्दा लक पासे आवेओ अने पिताये मंत्रन अर्थ बन्य पुछया उद्धा लके श्वेत केतु ने श्वेत केतु फरी थी बदू बोली गयो एने बणेलू पाचु याद आभी गयो बणेलू गनान नष्ट पामतू नथी आपने जे कहीं पण भणेया छिए अत्यारे अहितरे उपनिशद विशे कहीं कापड़े पूछिये तो याद ना पण आभे तो याद न आभे ले बदू अर्यों थाई गयो एव समझवानू नए बणेलू गनान कोई दिवस नष्ट पामतू नथी नेहा बिक्रम नाशोस्ती पछी सूजे नेहा बिक्रम नाशोस्ती प्रत्यवायोन विद्यदे अभिक्रम नाश थतो नदी बगवान नू आज नवलू कउन्तेय प्रती जानी ही नमे बक्त प्रणश्यती जेवू आम सुग्यवायाओ है आउँ हैया धारण आपतू वचन छे नेहा बिक्रम नाशोस्ती प्रत्यवायोन विद्यदे अध्यात्मिक प्रगती माटे आपने जे आ शास्त्रो वगेरे सत्संग वगेरे करिये छी एमा बिक्रम नो नाश थतो नदी अबिक्रम एले पेल्लू पगत्यू जेटलू चड़्या होईये आपडे एटलू एनो ना नाश थतो नदी एवु नेवु अकबंद राखवानी बगवाननी जवाबदारी छे एटले आपणे पेलले दी तत्व बोध थी जानके शरू करू पड़े एवु थतो नदी ले सम्सकार रूपे मनमा आप भणेला बणेलू जे कई पण छे ने आपणे शास्त्रो नू ए विचार बाथू संग्रहायलू जो होई छे बले एने फरीथी जानवू पड़े पिताय आचार्यनी आवी रिते जवाबदारी छे के ए सम्सकारों ने उद्बोधित करे तो आवी रिते रिवीजन वगिरे ध्वारा पण थाए एटले टुकमा आ प्रयोग द्वारा पण सम जाविऊ के अन्नजे छे एना रस थी आ मनस आवी रिते दुक्त थाई छे मनसू सामर्थए पाचु आवी जाई छे मननी कड़ाओ अन्य वडेज मननु सामर्थे अन्य वडेज आविरिते बढ़वान थाय छे एले मननी कड़ाओ होई तो मन आविरिते जे जीव छे पुरुष्छे जोवा बालो सामबलवा बालो सर्व क्रिया करना रव थाय जाय छे प्रयोग द्वारासू सिद्ध थयू एने नोतू खादू त्यारे मननी कड़ाओनो ख्षय थाय अन्य व्यतिरेक केवाई ज्यारे अन्य अशन नोतू थतू त्यारे मननी कड़ाओ जे छे ये आविरिते क्षीन पामती यती अन्य जीव खावानू चालू करियू अन्य वडे त्रुपती बगेरे मली अन्य नो अन्य थायो तो मननू सामर्थे मननी कड़ाओ पाची आवी गई हाम अन्वय औने व्यती रेक ना प्रयोग द्वारा श्वेत केतुने समझाविव इतले छिलले श्वेत केतु समझी गयो इतले हिया जे आ एले श्वेत के तू कहे चे गुरुजी वुम्हाँ शम्जी गयो चू अन्नमय ही सोम्यमन हा आपो मय प्राण हा तेजो मई वाक तो जे प्राण चे आपणा ए जड मै चे जडनू जड थी पुष्ट थनारा चे तेजो मई वाग वाणी जे छे ए तेज तत्व थी जेमा तेजनू प्राधान्य हो एवा गी तेल वगेरे तत्व थी वाणी पुष्ट थाई छे तो आ प्रमाणे तत धास्य विजग्नाव विजग्नाव इती ते ह त श्वेद केतु तत ह अस्य श्वेद केतु अस्य तत्धास्य विजग्नाव पन बाउज फेमिलियर फ्रेज छे उपनी शदो मा नारत जी होई सनत कुमर पासे गया त्यारे पन तत दासे विजगनव युँ आवे छे श्वेत केतू पन आविरिते उद्धालक पासे आविरिते प्रयोग द्वारा पन समझी गयो ले तत इतले ए समझी गयो असे असे लेसु आज ये शास्त्रनू नीर्णई छे अन्नमयम ही सोम्यमनह आपोमयह प्राणह तेजो मैई वाक ए समझी गयो विजगनव विजगनव युँ बेवार आवियो एतले के अईया एक प्रक्राण आमतो तत्वमसी महा प्रक्राण छे एकज प्रक्राण केवाई जे सद विद्यानू प्रण्दु यानो एक भाग जाने के एक प्रक्राण पुरू थयू तत्पदार्थ शोधन पुरू थयू अथवा तो ब्रह्मसत्यम जगन मिथ्या ए जे छे विजार सुत्र ए अईया समाप्त थाई छे संपूर्ण द्रुष्य वर्ग जे छे ए सद रूप छे सत नू कार्य छे सत थी अनन्य छे वाचारंबन छे मिथ्या छे एमा एनू सत थी स्वतंत्र स्तित्वन थी एतले द्रुष्य वर्ग मां घडो छे पवस्त्र छे तो एमा छे रूपे सत अनू स्यूत छे समग्र द्रुष्य मां छे वगर नो घडो क्यारे उपलब्द थाई शके नई माटे गडो छे एव कईये त्यारे गडो एच्छे उपर नो अध्यारोप छे गडो अने छे एमा बे समान वस्तुओ नथी इले छे पणू अने घट पणू बे समान सत्तामा रहेला नथी बे समान सत्तामा रहेला होई तो गडो छे एमा विशेश्य विशेशन भाव होई अने गडो नाश पामी जाई तो छे पणू पण गडानी साथेज नाश पामी जाई जो समान सत्ता मा होई तो गडो छे एमा छे पणू अने गटत्व गट पणू समान सत्ता मा होई तो जम गडो जयारे नाश पामेने तो छे पणू पण नाश पाम्बू जुई है पण गडो जयारे फुटी जाए त्यारे छे पणू क्या जाए छे गड़ो फुटी जाए छे पणू अधिस्ठान चे तो गड़ो फुटी जाए तो छे पणू क्या जतूरे ठीकरा मा जाए ठीकरा मा जाए थोड़ुक विचारी है अजी गड़ो जतूरे तो छे पणू क्या जतूरे नहीं नहीं थोड़ुक विचारी है द्रश्टान रूपेद समझवानू जे आमा द्रश्टा ना लाविये सपोस्तो जो छे पणू क्या जाए नहीं छे पणू इव्वु नेवु त्यान त्यां जरे गड़ो आवे जाए ठिकरा आवे जाए माटी आवे जाए वगेरे छे पणू क्या जतू नथी एज बत्ता आवे छे के छे पणू अधिष्ठान छे एटले एक क्या जतू आवतू नथी एना उपर अध्यारोप आवे छे नहीं जाई छे गडो छे ए वस्तू एम छे पणू आवीरित अधिश्ठान छे छे पणू को सत को सत्ता को वगेरे तो ए आवीरित निर्विशेश अस्तित्व सरूपे एम ने एम ज निर्विकार सरूपे हाजर रे छे अपने आएक आतली विचारणा करी एना थीसु समझवानू संपूर्ण द्रुष्य जगत छे ए सतनू कार्य छे अथवा तो वाचारंबन मात्र छे सत पर्नो अध्यारोप छे समकूर्ण जगत नू अस्तित्व स्वतंत्र नथी सतती जुदू ए उपलब्ध थतू नथी अईया उला प्रयोग मा अलू एक मंत्र छे महत अभ्याहितस से एक मंगारम खद्योत मात्रम परिशिष्टम पंदर कड़ाओ नाश पामी जाए सोड मननी तो सोड मी कड़ा जे रहे छे ने ये आग्या जेवी खद्योत मात्र होई छे आग्यों जेवी अत्यांत नानो जे जेने केवाई ने कॉलसानों जे होई ये कशू मूटू बाड़ी ना शके परन्तु यमां त्रोण ने सुकू घास ना वगेरे बा नाखिये तो फरीधी पाचू प्रज्वलीत थाए अन्य रांधवा मां आपणने उपयोगी थाए चूलो ये विद रिते ज्यारे मां आवी रिते अन्य रूपी आहूती नाखवा मां आवे तो फरीधी पाचू ए प्रज्वलीत थाई जाए चे तो ये कापण प्रयोग हतो एतले आ प्रयोग आज अन्य मयम ही सोम्यमन हा आपो मय प्राण हा तेजो मई वाक तो ये वैशेशिक मतनो निरास थयो मन पन अन्य नू आवी रिते विकार छे कार्य छे माटे जे जे कार्य होई ए एना कारण थी जुदू स्वतंत्र उपलब्ध थाई शके नई मन पन भौतिक छे उत्पन थयलू छे विकार रूप छे ए नित्य नथी एमा पन सोल्मी पंदर कड़ाओ आवे जाए एतले मन पन साती शय छे ए उपचाई अन्य अपचाई धराव नारू छे मन ए नित्य द्रव्य छे एउ नथी तो वैशेशिक मतनो पन निरास थयो पछी मन स्वतह चेतन नथी मन पासे पोतानू जे स्वत्तान स्फूर्ती नथी ए पण एक साबित थयो अने सोल कड़ाओ वालू छे एदले ए आत्मा केहवाने योग्य नथी बहुद्धो छे ए सात्मा माने छे परंतु मन पासे स्वतानू स्वतंत्र चेतन नथी ता बदू भाश्य मा थोडूक लखेलू जे सात्मा खंडना पाज मा छट्था मंत्रमा अने हवे एक प्रश्ण एवो थाए के अपवाद केवी रिते शरू थयो पहला अध्यारोब थयो के संपून जगत ए सतना संकल्प पूरुवक नू छे सर्जन सत देवता के परा देवता ए संकल्प कर्यो अने एने तेज जल अने पृत्वी रूपी त्रण भूतो नो संकल्प कर्यो ए त्रण भूतो रूपी कंचुक के वेश दारान कर्यो अने पजी त्रिवृत करान कर्यो अने समग्र जगतनू सर्जन थयो अने पजी आवी रिते बदा जीवो नू आवी रिते प्रवेश थायो अबद दो अध्यारोप थायो अपवाद करवा माटे अपागात अगनिहे अगनित्वम त्रण रूपोज सत्य छे एम करीने जे विचारणा हती एना द्वारा अपवाद थायो इतले नाम रूप विशेशो जे छे एनो आवी रिते अपवाद थायो तो आउ थाय आपन ने के जे सामे देखाये जे नेमा त्रण रंग छे तो त्रण रंग छे इतले अवे जे आंधलो हो एने तो त्रण रंग देखाया जे नहीं तो ए अपवाद कही रिते करे इटले के खाली चाक्षुष दुरुष्यो नोज अपवादनू विचार भाथु अईया चांदोग्यमा आपेलू छे त्रण रंगज सत्य छेऊके एटले के त्रण भूतोज रहेला छे जे विशेश ताओ छे हकीकत मा एतो आवनारी जनारी छे अने इरीते अपवाद थायो तो अपवादनू बीजा प्रकारे विचार भाथु अन्य उपनीशदूमा कीवी रिते छे तो ब्रुधान कुपनीशद मैत्रेई ब्राह्मन छे एमा जुदा प्रकारे अपवाद बतावामा आवयो छे सर्वासाम अपाम समुद्र एकायनम जे सैंधव खिल्यवाली कंडी का हती मैत्रेई ब्राह्मन मा एनी पेला आवे छे के लए स्थान बतावी ने अपवाद करवामा आवे छे सम्पूर्ण इंद्रियोनु लए स्थान मन छे मनने जोवानी इच्छा थाए त्यारे मन पोते आख बनी जाई छे मनने सांबलवानी इच्छा थाए त्यारे मन पोते कान बनी जाई छे मनमा सांबलवानी इच्छा न होए ने त्यारे कान श्रवणेंद्रिया होती नथी श्रवणेंद्रिया मनमा लीन पामेली होई छे तो आवी रिते मर्जर अथवा तो लय स्थान ब्रोधान गुपनिशत मा बताववामा आवियू तो एवी रिते पण अपवाद करी शकाई सम्पून जिटला पण आखु द्रुष्य प्रपंच जे छे एना जिटला पण आवियू ते रंगों छे एले रंग अथवा तो द्रुष्यों छे ए आख वडेज जोवाई छे आख बंद होई तो एक पण द्रुष्य आपणने देखाई नही जिटला पण द्रुष्य छे आ जगतमा ए बद्धानू लय स्थान कईू केवाई तो आपणी आख आख ने कईक जोवाई पहाड आख जगत छे एनू आपने मर्जर करवू होई एने रिजोल करवू होई एनो लय करवू होई तो आख बंद करी देए तो जगतमनू एक पण द्रुष्य रंग के रूप आकार रे नहीं लय स्थान केवाई आवी रिते अपवाद थाई शके जे तो इवीज रिते आख नो लायस्थान मन छे अने मननू पन लायस्थान छे ए हवे समझवामा आउशे के मन जे छे ए पन आवी रिते सत चैतन्य परनो अध्यारोप छे तो ए वीचान आवे आठमा खंड थी शरू थसे तो प्रुधान कुपनिशद मा आवी रिते मर्जर के लायस्थान थी समझावे अपवाद मन्डुक्य उपनिशद मा अवस्थात्राय प्रक्रिया जे छे जागरत अने स्वप्न बनने जे अन्याथा दर्शन किदा छे ए आवी रिते एनू मूल कारण आप्राग्ना के सुशुप्ती छे ले सुशुप्ती ने प्राग्नाने चेतो मुखह किदू छे अने प्रग्णान घन की दू छे उपहितनी द्रश्टी एनने प्रग्णान घन की दू छे अने उपाधीनी द्रश्टी ए चेतो मुखह इले आ बये जे एना प्राग्णान लक्षणू की commerce एना द्वारा लए लएके अपवाद बतावामा आवयो छे के जागरत अने स्वपन बनने माँ जे कई पन प्रपंच जनाई जे एने आवी रिते बीज भाव माँ यहनों लई थाई छे ए रिते आखु समझवा माँ विव इतले संपूर्ण दुरुष्य जगत छे विशय छे ए भूत मात्र भूत एदले काया त्रण तेज जल अनपूर्थवी समपूर्ण विशयो समपूर्ण दुरुष्य जगत जे छे भूत मात्र छे अने भूत ए सन मात्र छे सतज छे सतती जुदू नथी सतनूज कार्य छे आने गणान केवाई आ एक प्रकारनी उपासना नथी गडामा माटी ना दर्शन करिये अत्वा तो गडामा माटी बुद्धी करिये एने गनान केवाई एने उपासना ना केवाई उपासना कोने केवाई जो गड़ानू तत्व माटी ना होएने अने माटी बुद्धी जाडविये तो एने उपासना केवाई इले दृष्य ए सन मात्र छे ए उपासना नथी आ संपून जगत ए सत परमात्मा जे छे चालो इवी भावना करो आ भावना करवानी वस्तु नदी आ वास्तविक्ताना दर्शन छे इतले उपासना नथी आ गणान छे माटी द्रिष्टी एले गड़ो ए म्रुन मात्र छे माटी जे चे ले ब्रमती आपणे एने गड़ो एव प्रुथक एनू सत्व मानता हता संपून जगत नू पन जाने के छे एव मानता हता परंतू जगत जे चे मिथ्या चे लगणान थी एनू स्थाई स्थाई स्थिर विश्वसनिय जगत बदलातू रहे चे परन्तु जगत मां विश्वसनी असू छे जे एमां बदलातु न होय उशू छे तो के सत्तत्व ये पहला भूत मात्र छे अनपची सन मात्र छे प्रमाणे समझी शकाए तो एक आवस्तु थाई अने हवे त्वमर्थ विवेक महत्वनों छे अत्यारे हवे तत पदार्थ शोधन तत पदार्थ प्रक्रिया जे चे पूरी थाई अवे त्वम्रथ शोधन शरू थाई जे त्वम्रथ शोधन सम्पूण वेदांतमा लगबग 25 पोर्षन वेदांतनों त्वम्रथ शोधन उपर होय छे पछी एने तत पदार्थ साथे शोधननों आविरिते अईक्य स्थापवामा आवे छे अपनिशा त्वम्रथ विवेचन महत्वनू छे परंतु ए सर्वात्मता सिद्ह न थाई ने त्या शुधी अदूरुद रही जाई छे ले सर्वात्म भाव अत्वादो सर्वात्म ता जेने तत्पदार्थ शुदिन केवामा आवे जे ये अगत्यनू छे भले एनू विवेचन उच्छू होई स्वयमनी व्यापकताने आपने न समझिये त्या सुधी आ अधूरपनू अत्यन्त कष्ट अनू भवाई छे ले आत्मा स्वभावे परिपूर्ण छे अनन्त छे अने माटे आत्मानी जया सुधी आत्मानी अपनी पोतानी हूनी सर्वात्मता सर्व व्यापकत्व जे छे ए ना समझिये त्या सुधी अधूरप असंतो श्रतो चालूज रे छे ले मात्रान्य मात्र तुम्बदार्थ शोधन ले हुँ शरीर इंद्रिय मनबुद्धी रूपी उपादी थी जुदो एवो स्वतंत्र चैतन्य मात्र तत्व छू ए प्रत्य गात्मा छू ए बरोबर छे तुम्बदार्थ शोधन परन्तु आ शरीर इंद्रिय मनबुद्धी स्वरू उप छे ले एक छेत्रग्णम चापी माम विद्धी सर्वक्षेत्रेशु भारत ये जे वस्तु जे एक खुबज अगत्यनी छे ले तत्पदार्स शोधन पहला समझा व्यू ले जगतनू कारण एवू सत तत्व के सत पर्मात्मा जेने संकल्प पूरक समग्र जगतन सर्जन करियू जे ए माराथी ज्यां सुधी जुदू छे त्यां सुधी मने जे पूर्ण संतोष ना थाए आ जगतनू अंतिम सत्य जे छे फंडामेंडल बिल्लिंग लोक केवाई ए ज्यां सुधी माराथी जुदू छे त्यां सुधी मने संतोष ना थाए जगतनू सत्य को अंतिम तत्व को जगतनी बराकाश्ठा को ये माराथी जुदी न होवी जोईए माराथी अभिन्नज होवी जोईए श्वेत केतुने या तत धस्य विजगनव विजगनव येव किदू ले जगतना कारण रूपे श्वेत केतू सत परमातमाने ओलखी गयो विजगनव येलिए जगतना कारण रूपे परमातमाने जानी लीधा पची एनी जिगनासा पूरी थेईगे हा, समग्र जगतनु कारण सत परमातमा छे एनी जिगनासा पूरी थेईगे हवे अत्यारे एजे ने आगल वद्वो जुईए जगतनू कारण जगतनू अधिश्ठान जे सत पर्मातमा छे एनू पोतानी साथे अईक्य पन श्वेत केतु ए जानवो जुईए इले एने सामेथी कहीं पूच्यू नई एटले हवे उद्धालक पोते आगल श्वेत केतु ना कशापन पूच्या वगर सामेथी उपदेश शरू करे जे स्वपनांतम में सोम्य विजानी ही इती ए प्रमाने जीव विचार शरू करे जे एक सुन्दर शलो आवीज परिस्थिती कहीं के नारत जीने पन थाई यती नारत जी ए प्राण साथे समस्टी प्राण साथे तादात्मे सिद्ध कर्यू अने एमा संतोष पामी गया के हवे आना थी वधारे कहीं जानवानू बाकी न थी, आना थी वधारे बनवानू कहीं बाकी न थी, समश्टी प्राण ए व्यावाहारिक स्तरे सर्वनो आत्मा छे, सर्वनो अंतरात्म सोरूप छे, समश्टी प्राण को इरन्य गर्ब को व्यावाहारिक स्तरे जागरत ने स् बनने अवस्था मा तो ए सर्व व्यापक छे सर्वनों आत्मा छे सर्व मा ए हुँ रूपे रहे लो छे परन्दू एले प्राणात्म वादी नारज्जी थाई गया समस्टी प्राण हिरन्य गर्ब साथे एमने आईक्य पूर्वक उपासना पूर्वक एक थाई गया तादात्मे सिद्ध कर्यू एतले संतोष कृतार्थ ए बनी गया एमने लाग्यू एतले पछी सनतकुमार सामे थी उपदेश आपे छे के आवी रिते ए साचो प्राणत्म वादी अति वादी नथी एमकरी ने जिग्नासा जन्मावे छे नारज्जी मा लेक सुन्दर श्लोक छे अना पुष्टम अपि ब्रूयु हू गुरवह दीन वत्सला हा आप गुरु आपणा अचार्यो जे छे ए दीन वत्सला होई छे अना पुष्टम अपि ब्रूयु हू आम तो वेदांतनों उपदेश छे न ए पूछे एने जाप्वा मा आवे छे अब नारज्जी अना श्वेत केतु बन्यक रूतार्थ थाई गया हो आपणा तो जानेली दू जगतनु कारान परमात्मा छे सुन्दर रिते जानेली दू समझीली दू बदू करीली दू पण आगळ पूछिव नहीं अना पुष्टम अपि ब्रूयु हू पूछाएलू ना होई ने तो पन आचार्यों आपना अत्यंत करुणा वत्सल होई छे बोधयंती बलादेव सानु कमपाही साधवह तो आपना महात्माओ साधु पूरू छो छे ए बोधयंती बलादेव बलात एव बलात कारे जाने के आगळ समझावे छे लेके कोई ये बल जबरी थी कोई ये पुछ्यू ना होई ने तो पन ए समी करण पूरू करावी आपे छे सत्य ए जिगनासू थी जूदू न रहवू जोई ये जिगनासू पोताना आत्म स्वरूपे ए अंतिम परमार्थ सत्य ने समझे एटला माटे ए सामे चाली ने उपदेश आपे छे सानुकंपा ही साधव है ए अनुकंपा सहित उपदेश आपे छे तो हवे सुशुप्तिनी सुन्दर विचारणा आवे छे तोम पदार्स समझाववा माटे आवी रिते उद्धालक हवे सुशुप्तिनी वाद करे छे स्वित केतुने उपदेश मलेओ अनेनी संदे जगतकारण जे छे ए समझी गयो जगत कारण परमातमा छे जगत सत कारिय छे सत ए जगतनु कारण छे जो वाद के सुन्दर छे भाष्यमा जगत सत कारिय छे जगत जो सतनु कारिय होए तो ए मिथ्या छे वाचारंबन छे माटे श्वेद केतुने उठाए के पछी जगत जो परमातमानु कारिय होए थ्या हो, एतो हुँँ कौन छुँ, हुँँ पन शुँ सत नुँ कार्य छुँ, सत नो मारी साथे सम्बंद शुँ छे, जगत नो सत पर्मात मा साथे सु सम्बंद छे, अधिष्ठान अध्यारोपनो सम्बंद छे, जगत जे छे ए अध्यारोप छे अने सत परमातमा अधिष्ठान छे दुरुष्य जगत नो सत परादेवता साधे अधिष्ठान अध्यारोप नो सम्बंद छे एवी रिते मारो अने आ पराद एवतानो संबंध शुँँ छे एवु एने जन्मे तो हवे आखी उद्धालक जे छे एने ए आवी रिते विजारणा शरू करे छे जो सत साथे मारो संबंध आओ अधिस्ठान अध्यारोपनोज होए हुँपन सत कार्य होँ तो हुँपन मित्ध्या थैगा ने जम जगत बाधित थै उपन बाधित थै जाए इतले या आवीरिते बाद सामानादी करण न थी परंतु अईक्य सामानादी करण न छे जगत सतनू कार्य छे परंतु जीव सत पोतेज छे सत पोतेज जीव रूपे उपलब्द थाई छे एनू ए व्यावाहारी के अउपादिक रूप छे जगत नो ब्रह्म साधेशू संबंध छे अधिश्ठान अध्यारोप परंतु जीव नो ब्रह्म साधेशू संबंध छे जीव पोतेज छे ब्रह्मनू अउपादिक रूप जीव छे ब्रह्मनू सत पर्मात्मानू नहीं आरूप नथी उपादिये परिकल्पित रूप जीव छे ब्रह्मनू उपादिये करीने जे रूप देखा इने ए जीव छे इतले या अईके सामनाधि करण्ये छे जगत स्वरूप तह मिथ्या जे जगत मिथ्या छे जीव मिथ्या छे यू ना केवाई जीव पणू मिथ्या छे यू समझवानू छे जीव पणू शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ हुनी साथे आपने उपाधी नी जे जे विशेशता उमेरिये चे एने जीव पणू के वाई जीव भाव के वाई ए जीव भाव उपाधीये करीने कलपा एलो चे ब्रह्म माँ ब्रह्म माँ अने जीव माँ ब्रह्म नो जीव साधे सु संबंद चे अईक्य के अभिन्न एक ज़ छे खाली आपने अरिषा सामे उबा होई ये तो आपनों प्रतिभिंब अरिषामां देखाए तो अरिषामां देखात प्रतिभिंब नों आपनी साथे सू संबंद केवाए हूँ जचु यले एकज छे प्रति भींबनों भींब साथे ऐक्य संब्णद छे अत्व तो प्रति भींब ए भींब थी स्वतंत्र जूदी कोई वस्तू नथी कोई एक नवी एंटिटी नथी एक आ वस्तू समझवानी अने प्रतिभिम्ब जे छे ए उपाधिये करीने प्रतिभिम्ब ए माध्यम अत्वा तो उपाधिये करीने देखातू मारू रूप छे ले मारो अने मारा प्रतिभिम्ब जे सु संबंध छे आवी रिते उपाधिये करीने मारू रूप देखाई छे ले मारे तिलक करवू होए तो मने अरीसो जोईए अरीसा वगरू तिलक करी शकू नई इतला माटे कईक व्यवहार करवा माटे ब्रह्मय लिदेलू रूप छे ले अनेन जीवेना आत्मना अनू प्रविश्य नाम रूपे व्या करवाणी एजे मंत्र हतो तो नाम अने रूपनू व्या करण एटले कई व्यवहार करवा माटे लिदेलू ब्रह्मय रूप आ जीव छे जीव अने ब्रह्म ए स्वरूप ता एक अभिन्न चे अने माटे एबेश्वतंत्र जुदा चैतन्य छे यू नथी ब्रह्मा चैतन्य सुरूप छे माटे ब्रह्मानू प्रतिभीम्ब पन चैतन्य जेवूज लागे इले के चीत प्रतिभीम्ब के चीत आपास के चीत छाया एने केवमा आवे छे तो आवी रिते सतनो मारी साथेशू संबंद आपने चांदोग्यनी प्रतिगना छे कर दो चूब है कर दो दो दोकार स्वाज कर दो दोकार के अखिछ कर दो दो कर दोकारणा थैज रड़ में एक विग्णान थी सर्व विग्णान ए जे प्रतिग्णा छे सांदोग्योपनीशदनी ए आविरिते समझवानी छे एक विग्णान सतना विग्णान थी जगतनू विग्णान थाई जाए अस्तिभाति प्रियना विग्णान थी आपनने नामन रूप जे छे नू विग्णान थाई जाए कारण के नामन रूप ए आविरिते अध्यारोप मात्र छे जे सामान्य चे अधिश्ठान चे ए सत चे ता प्रमाने एक विग्नान थी सर्व विग्नान ले सद विग्नान थी जगतनू विग्नान थाई गयू केवाई उपादानना विग्नान थी कार्यनू विग्नान थाई गयू केवाई तो सतना विग्नान थी आपना जीवनू विग् यहने कई रिते जानी शकाई मारू विग्नानू मने मारा सोरूबनू पन ग्नान थाई जवू जुई तो ए विचारना हवे शरू थाई छे द्रश्य ना याथात में निश्चाई थाई छे द्रुष्य विशे नो द्रुष्य जगत विशे नो याथात में निश्चाई थाई छे जीवनी ब्रह्मरू उपता ए प्रमाणे अवे सुन्दर उपते शरू थाई छे अनुबवस तरे जीवन मुक्त महात्माओ अगेरे जे छे अनुबवस तरे अहम ब्रह्म अनुबवस तरे पेलो गनान हुँ ब्रह्म छू ए होई अने पछी आ सर्वकाई जगत जे छे ए पन ब्रह्म छे अनुबव स्तरे हुँ ब्रह्म छु अने इदम एदले के आ जगत पन ब्रह्म छे एवी रिते होई छे परंतु विवेक स्तरे विवेक विचार आपने विशलेशन करता होई आपना माटे प्रक्रिया द्वारा जारे उपदेश आपफानों होई उपदेश समय अथवातो इदम ब्रह्म समझवा माँ आवे छे आ जगत साथे आपनों एकाउंट सेटल थाए त्यारे आपने इदम जे छे ने ए आपनने अहम तरफ लई जाए इदम साथे एकाउंट सेटल थाए इदम ब्रह्म एव आपनने पहला जणावा माँ आवे पहला साथ खंडों मा इदम जगत जे छे ब्रह्म छे सत कार्य छे सत रूप छे सत थी अनन्य जेऊ समझावियू अले जगत साथे एकाउंट सेटल था ये पछी अहम साथे एकाउंट सेटल करवानू छे जे इदम ब्रह्म इदम छे एटले जे नाम रूप गम्मे देटला होई नाम रूप नी अनेक ता विविदता विशमता विशेशता अनेक होई छत पण सत जे अधिश्ठान छे एवु नेवुज होई छे ए निर्बिकार छे अध्वितियत चे अविनाशी छे इवीजरिते अहम ब्रह्म मां अहमना जितला पण रूपो छे तरश्टा शोता मनता विजनाता करता भोगता जितला पण व्यावाहारिक रूपो छे ए अगनानने लिदे कलपाएला छे अगनान कलपित उपाधीना ए रूपो छे ए सत ब्रह्मना रूपो नधी जमके गडो छे वस्त्र छे पाणी छे बोटल छे जे कही पण आखा जगत मा जे जे रूपो छे एकी वी रिते आपणे विवेक करयो बद्धाज दुरुष्यो सन मात्र छे ले गडो छे मा छे पणु अधिश्टान छे गडो अध्या रोप छे नाम अने रूप जे जे बदलाया करे जे नाम रूप नूँ सर्जन थया करे जे नाम रूप नूं मल्टिब्लिकेशन थया करे जे पणु छे यू नियू रहे जे एवीज रिते हुँ ब्रह्मचू, हुँ बुग्ताचू, हुँ रुषीचू, आचू, तेचू, जे कई पण आपना रूपो छे हुँ अनुस्युत छे, हुँ अधिश्ठान छे, अहमनू साचू जे रूप छे, स्वरूप ए आवीरिते निर्विकार सत चिन मात्र छे चैतन्य मात्र छे ले बाकीनु जेजे मने मारामा देखाई छे करता भुगता कामी ग्रोधी रागी द्वेशी अब धी वस्तुओ उपादिये करीने जणाई छे उपादिमा रहे ली छे मने स्पर्षदी नदी ए मारी ओडख नथ एने मारी साधे नावा नीचोवानों संबंध नथी एतले या समझवानु ए के जगत अनित्य छे जगत ख्षण बंगूर छे एउँ बदू समझवान नथी हूँ दुखी छू अग्नानी छू हूँ मर्त्य छू आज ए मने मारामा हूँ विशे ना खोटा ख्यालो छे द्वेशी हूँ अधूरो छू मने आटली आटली जरूरियात छे मने आटलू आटलू जुईये छे आटली आटली इच्छाओ छे मारी तो आहूमा उपाधीने लिदे जे जे रूपो जणाई छे ने बद्दा आ व्यावाहारिक रूपो ए अग्नान कल्पित छे एनो ब्र रहम्ह स्वरूप साथे आवीरिते नावा नीचो वानो संबन न थी ये मने मारामा ब्रह्म सिवाए पूणता सिवाए आनंद सिवाए अपरिछिंनता सिवाए जे कहीं पण जणातु हो ए अग्नान नू छे मारू न थी लिदे जे आपनने हर्ट औने गिल्ट जन्में छे एनो अंती मूपायतो आज छे एना धिहर्ट औने गिल्ट थी अपरादनी औने गवायानी लागणी थी मुक्त रेवानों आ एका जूपायी छे के जेना लिदे आपनने गिल्ट जन्में छे ने एक कर्तरुत्व भोक्तरुत्व तो करता ने भोक्ता खोट्टे खोट्टो जनाई छे हकिकत मा नथी अने मारामा प्रतीत थाई छे ले मारे छे ने एना थी मने पोताने मापवानी जरूर नथी हर्ट अने गिल्ट कोने थाई करता अने भोगताने थाई तो करता अने भोगता जे छे ने ए मारू अगनानने लिदे जणातू रूप छे अने माटे खरे खरू मने एनी साथे कोई संबंद नथी हर्ट ने गिल्ट जे छे ने एना थी मुक्त थवानों आ उपाय छे आपनू साचू स्वरूप सद विद्या चट्ठा प्रकणनू नाम छे श्वेत केतूने सत कारण विद्या ए समझाई गई हवे सत कारण छे एलेसू समपून जगत नू कारण आ सत छे अथ्वातो सतज उपादान छे एवु समझाई गई हवे सदात्म विद्या लेक थी साथ खंड हता एने सत कारण विद्या केवामा आवे छे अने हवे आठमा खंड थी तत्तो मसीना भाग रूपे आकी सुन्दर विचारना थशे जीव विचार त्वंपदार्थ विचार अन अपने जोइ लेहा उद्धालको ह उद्धालक ह ह आरूणी है उद्धालक आरूणी है श्वेद केथू जे पोतानो पुत्र छे ने बूलावी ने कहुँ अंधम्मे सोम्य विजानी ही इती हे सोम्य प्रिया दर्शन शिष्य तू मारी पासेथी स्वप्नांधने जानीले याँ खाली एक जअर्थ कई दो तो स्वप्नांध एतले सु सवशुप्त पुरूश अथ्वा तो स्वप्न नो अंत ज्या स्वप्न अवसान पामी गईू छे अथ्वा तो स्वप्न नो अवसान स्वप्न ज्या पुरू थाई गईू जेवी सुषुप्ती तो सुषुप्ती ने तू मारी पासे थी जानी ले अथ्वा तो सुषुप्त आत्मा ने तू मारी पास पासे धी जानी ले सुषुप्ती मा जे उपलप्द छे ए आत्माने मारी पासे धी जानी ले स्वप्ना अंधनो अर्थ इया तत्व पन करेलो छे स्वप्नना तत्वने ले स्वप्न जेमा ती उदभवे छे स्वप्न जेमा रिजोल थाई जाई छे जागरतने स्वप्न जेमा ज्यूद्बवे जागरत सपन जेमा रिजोल थाई जाई निवृत्त थाई जाई ए सुशुप्ती ने तुमारी पासे थी जाणी ले अगल सात मा खंड मा पूरुश शब्द को न माटे वाप्र आवआ माले तुमारी तैव। पुरुष मन माते अन्न मयम वहिस्य मनहा चैकेक्ष तो लखी स्विध करदारे रेवाई धस्याक सेखतभातीphone पूरूश एने जीव केवाई जे मननी उपादी वाळू चैतन्य एटले मन ज केवाई हकिकत मा जेम के दिवासली नी उपादी वाळो अगनी तो दिवासली की वी प्रक्टे एटलो जगनी प्रक्टे इटले ए सुल कड़ा वाळो पूरूश के मन के जीवात मा स्वपीती नाम तो जारे आ पूरूश सुशुप्ती मा होई त्यारे स्वपीती नाम एनू नाम स्वपीती छे केम स्वपीती गितू सता सोम्मे तदा संपन्नो भवती तो सुशुप्ती मा आजीव छे मन छे ए सत परमातमा साथे सता एटले तुरूतिया विभक्ती छे सत साथे संपन्न थाई जाई छे तो सत संपन्न होई छे आपने बदा स्वपीतो भवती पोताने प्राप्त थाई जाई जे ए पोताने प्राप्त थाई जाई जे माटे एनम स्वपीती इती आ चक्षते स्वपीतो भवती बहुज सुन्दर बहुज महत्वनु विचारणा आपनारो आ मंत्र छे आपनु नाम शूँँ छे एवो कोई ये फूछे तो आपने स्वपीती एवो नाम आपने आपी शक्किये आपी शक्कीए आपूज जूईए अपने कौन छिए स्वापीति एँव आपणू नाम छे स्वापीति इतले स्वम अपीतो भवती इतले आपने पोताने ज П्राप्त सत समपन छिए आपने सुशुप्ति मा अपूज जूई ये स्वपीती एव आपनू नाम चे स्वपीती एटले स्वमपीतो भवती एटले आपने पोतानेज प्राप्त सत संपन्न ची आपने सुशुपती मा रुशी एव जे मारू नाम चे एतो आशरीर रुपी उपादिए करीने मारू नाम चे। एले नइमितिक या नाम चे। तमारू पण तमारी ड़ी जुड़ी उपदी वगरी रूपी उपदी गया ऑपदी — परंदू कोई उपदी वगर नो मारू नाम चों से hp जो नाम वड़े ओडख थाई छे अने नाम रूपी जे ओडख जे रुशी रूपी नाम एक रुशी रूपी ओडख उभी करे छे अने एना अधारे व्यवहार थाई छे त्यारे जे उन बोलवानों व्यवहार करू जो ए आमारा नाम के ओडख ने लिते थाई छे तो इवी जरित्ते कोई उपाधी वगर्णू मारू नाम शूँ छे जेमा कोई उपाधी ना होई स्वपीती हाँ स्वपीती तो स्वपीती ए मारू निरुपाधिक नाम छे कोई उपाधी नथी सुशुप्ती मां बद्दिज उपाधी जे छे ने चोड़ी द उच्यू, उपादी साधे मारों कोई संबंद न होई, त्यहरे मारू नाम स्वपीती छे, ले मारू खरू नाम, बाई अपनू नाम लखु तो स्वपीती प्राप्त थाहला होई suburbs सत संपन एने स्वपीती कहवाए सत साथे एक थाएला होईये छी आपने आने माटे एने स्वपीती एउ कहवा माँ आवे छे तो स्वपीती इतले स्वम ही अपीतो भवती स्वपीती एक क्रिया पद पण छे अने स्वपीती ए नाम पण छे सम्स्कृत माँ पाणिनी व्याकरण जे छे ने रामह रामव रामाह रामम रामाव रामान आने सुप प्रत्ययो रामह पजी रामव पाणिनी व्याकरण मा के वाई छे तो रामह रामव रामाह रामाह एने सुप प्रत्ययो रामह पण पाणिनी व्याकरण मा के वाई छे तो रामह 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 एने सुप प्रत्ययो रामह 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 एने सुप प्रत्ययो राम अम्हों अवैं चे ती तह अंती वगेर तिंग प्रत्ययों केवा मा आ वैं चे तोर्ण स्वपीन जे छे नए अग्नानी माटे अविवेकी माटे। क्रियापद नू रूप चे तिंग इ gün पत ध्लियापद गछतिंद्या जिवरूप चे स्वपीन य愉ग्ला न Tina KIV होच अग्नानी माटे स्वपीती ए क्रियापद छे धातु छे धातु नुँ आविरिते तिगंद रूप छे अग्नानी के अविवेकी हब कोई मालसंतो है तो आपने कहिए नए आतो उंग़े छे ले उंगवानी क्रिया करे छे अगनानी के रहो स्वपिति येे तीगंद़ रूप छें परंतु वीवेकि माटे स्वपिति शुबन्त छें सुबन्त ये दोले नाम संग्ण्या छें स्वपिति जो नाम रामह रामु रामा हा नी जम नाम होए तो स्वपिति विभक्ति कई recognized रामाह रामो रामाह इवी रिते सुबंध रूप होई तो स्वपीती प्रत्मा एक वचन आपनों नाम छे प्रत्मा एक वचन रूप छे अहम स्वपीती नामा अस्मी अहम स्वपीती नामा अस्मी मारू नाम स्वपीती छे स्वपीती शब्दनों एक वचन वचन रूप हजी बनाओ न जम के में बनाई हूँ अहम स्वपीती नामा अस्मी स्वपीती मारू नाम छे यू आपके संस्कृत मा बनाई है तो मारू नाम स्वपीती छे तैम स्वपीती ना पाच्छ वाक्यो बनाव जो रूशी ना कितला वाक्यो डगले डगला बनाई दही आपन तैम स्वपीती ना थोड़ा बनावा पड़े ना पड़े स्वपीती आपड़ू नाम होए तो कोई विचारी छेके अत्यारे स्वपीती ना थोड़ा क्वाक्यो बनावा जो स्वपीती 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 नाम क्यों चे जो अगनानी माटे स्वपीती क्रिया पड़ क्यों चे स्वपीती नाम क्यों चे क्यों बदधी जो जो अपड़ा स्वपीती धने त्यारे उगई आवे बद्धू ज छुटी जाए ने, आपणा सन्यासी थाई जाई जाई ने, त्यारे उंग आवे, उंग आवे त्यारे आपणे कोई क्रिया करता नथी, एले, ख्याल आयो, स्वपीती वीवेकी माटे नाम केम छे, स्वपीती एक क्रिया नथी, क्रिया अगनानी माटे छे, उंगवानी, परंदू वीवेकी समझे छे, स्वपीती एले, उंगवानू, तो हौँ, त्यारे उंग क्रिया करतो नथी, उंसत संपन्न होजू ऐले स्वपीती सत संपन्न हस्ती यूपन के वाई वरोग轅 स्वपीती वक्य के शुदे सता सोम्य तदा संपन्न हो भवती स्वपीती सत संपन्न हस्ती यहाव आग्ये 3 जूँ थाई च가요 चलो बनाओ स्वपीती मम निरुपादिक नाम अस्ती स्वपीती मम अनवर्थ नाम अस्ती स्वपीदी ममा सत्य स्वरूपम अस्ति स्वपीदी साथे आपनू तादात में थाओ जोईए इटलू आपने ए नाम वालू लागू जोईए जो मुरुशी नाम कोक बोले आहा जाराम मारमनमा कैक तही जाए हम कैक पड़ें आपना नाम साथे आपनू किटलू तादात में थाओ जोईए तो स्वपीदी ना दस वाक्यों तो एटलिस्ट बना हुआ जोईए आपने के ममा प्रिय नाम स्वपीदी असती आभी रिते लालो कही है तो किवो मज़ा आवे मा येना बाड़कने लालो कहीन बोलावे त्यारे ये लालान के ली मज़े आवे भुलामनू नाम केवाए ने इवी रिते स्वपीदी आपनू भुलामनू नाम चे बहु मज़ा आवी isol ये तो कोक बोलावे चे के ओड़क चे स्वपीती शब्द साथे पन आपनू तादात में थवू जुई है जे मात्माना नाम आपने गणी वकत अईतर्यमा थी माडी ने पहला ना स्वाध्यामा गणा आपने विचारेला चे स्वपीती मारू नाम चे पछी अपना अन्वर्थ नाम एतले घणा बदा अपने जे काया वरोन नी शिबीर हती न जे आनी पहला नी कठो उपनीशद पहला कयो उपनीशद बने आता अपने काया वरोन नी शिबीर मा स्वामी जी साथे गयाना गया वर्षे मैत्री उपनीशद मा इटला बदा अपड़ा अन्वर्थ नाम हता ने अहम अनवस्थ हो इले मारी कोई अवस्था न दी उन्तो अवस्था वगर नो चुँ अवस्था वनु अधिस्था न चुँ आवा स्वापीती जेवा अन्वर्थ नाम बाउज बदा मैत्री उपनीशद मा मड़ेला चे चलो एवुँ आवा ग्रूप मा मुकिश हाँ एले अग्नानी माटे स्वापीती एक क्रिया चे क्रिया पद चे स्वापीती प्रथम पूरुष एक वचननू रूप थाई छे ए उंगे छे यत्र एतत पूरुष ह स्वापीती नाम हैना दी विवेकी माटे स्वापीती ए नाम चे संग्या चे प्रथमा विबक्ती एक वचननू ए रूप चे तो स्वापीती ने नाम कई रिते कीदू तो निरुक्त के निर्वचन जब मापने शांडील ले विद्या चांदूग्य का ने बणे त्यारे तत जलानीती शांत उपासित तो यगतनू निर्वक्तनी तश्टी एक जगत तो ज ए ए इसले जन्म गई एले गच्छती एतले कीँ स्थिती आने एowe गच्छती एतले लए अने त त एले अन जलान की देलूने एले जलान एले जलान एले जन्मे छे लए पामे जे अने अन एले स्वासले छे एले के स्थिती टकी रहे छे जगतनो अर्थ हैं त्या जलान करेलो इवी रिते शर्वम कल्विदम ब्रह्म तज जलान इती शान्त पासी तए पन निरुक्त प्रमाणे एनु आपने वचन निर्वचन समझे आ हता तो इवीज रिते स्वम्ही अपीतो भवती ए पोताने प्राप्त थाई जाए छे पोताना साचा स्वभावने प्राप्त थाई जाए छे पोतानी आगंतुक ओलखो बद्धीज जे छे ए पोईपण आगंतुक के आगमा पाई वस्तु नथी रहती मात्र जे नित्य अबाधित के विश्वसनी या स्वरूप छे आपनू ए रूपे आपने रहता होई जिये माटे स्वम्ही अपीतो भवती एदले स्वपीती तो आने निरुक्त नू निर्वचन केवाई प्राप्त ह स्वम इले पोताने प्राप्त थाई जाए जे स्वम आत्मानम स्वम निरुपादिकं ब्रह्म परादेवताने प्राप्त थाई जे जे परादेवता आपनू पोतानू मुलबूत स्वरूप छे अत्यारे मारू विश्वसनीय स्वरूप शूँ छे एउँ मारे निर्दार करवो छे तो हूमा छे ने आपनने शरीर, इंद्रिय, मन, बुद्धी, अहंकार आते बदी गणी बदी उपादियो ना बेलसेल वालू रूप जनाई छे हवे ए बद्धा माधी साचू, विश्वसनिय, कायमी रेवू, स्थीर, स्थाई रूप कयू छे मारू, तो एकपन उपादी न होए ने त्यारे मारे हूने निश्चित करवो पड़े, निर्धारित करवो पड़े बद्धी उपादियो छुटी जाए, त्यारे हून के वो होई जे, तो ए मारू मुलबुत साचू, विश्वसनिय, स्वरूप होई, तो सुशुप्ती मां आवी रिते भगवान निक रूपाती बद्धी उपादियो छुटी जाए जे, अने ए वकते हून सद ब्रह्म, के ज मारू साचू, स्वभाविक, विश्वसनिय, अने क्यारे विखुटू न पड़नारू मारू सोरूप छे, लेसत परमातमा साथे अईक्य आवी रिते पन समझाववामा आवे छे, घणी जी विचारना बाकी छे, सुशुप्तीनू विश्लेशन करवामा आवे छे, सुशु तो समाधी वखते जे स्थिती प्राप्त करवामा आवे छे, अनेक प्रयतनों वडे, ए अनायासेज आपने समझी शक्किये छे, अनायासे, समाधीनी जरूर केम पड़े छे, उपाधी विनिर्मुप्त जे स्वरूप छे, कयू छे मारू, एनी ओडख माटे, तो ए ओडख सुशुप्तीना विचारदवारा अनायासे, सिद्ध थाई जाई जे, अनायासेज आपने ए तत्व, ए मारा मुलबुत स्वभावनों आपने निर्दारण करीशक्किये छे, एले स्वप्नान्तम में सोम्य विजानी ही, एउजे उद्धालक के छे, एले स्वप्नानों अंत मुलबुत थाई जाई जे, मारी बद्धीज व्यावाहारिक ओडखो ज्यारे छुटी जाई ज्यारे जती रे छे, ए स्थान कयू छे मारू, ले कयू स्थान ज्यारे मारी कोई व्यावाहारिक ओडखो हती नथी, ए मारी जे मुलबुत वस्तु छे, ए मुलबुत स्वरूप जे मुलबुत तत्व जे एने तु मारी पासे थी जानीले उद्धालक श्वेत के तुने के जे स्वपनान्तम शब्द पण खुब जगत्यनों जे स्वपननू तत्व इतले स्वपननू अंत स्वपननू अवसान स्वपननू साच्चू स्वरूप स्वपननी वास्तविकता अ जानी ले, जाने के यूज उद्धालक गई राया छे, स्वप्नांत पण जाने के आपनू आ नाम छे, हूँ स्वप्नांत छू, ले स्वप्नानों अंत छू, स्वप्नानों तत्व छू, मारा मां थी स्वप्ना जगतनों उद्बव थाई छे, प्रतीत थाई छे, आने स्वप जागरज्ये छे मारामा लाए पामे छे आपनू स्वपनांत एवु नाम पन छे तो स्वपीती स्वपनांत अबदू सुन्दर छे बाशना दारे आवता वक्ते आपने जोईशू ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णाद पूर्णमुदज्यदे पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमे वावशिष्यदे ओम शांति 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 ही हरी ही ओम श्री गुरुब्यो नमहा हरी ही ओम